दोस्तों, एक गांव में एक लड़का रहता था। वह लड़का बहुत ही गुस्सैल और शरारती किस्म का लड़का था। वह बड़ा तो हो गया था, परंतु अब भी वह बचपना जैसे हरकतें करता था। उसे जब भी कोई काम करने को दे वह उसी वक्त गुस्सा हो जाता था। उसके इस रवैये को देखकर उसके घर वाले काफी चिंतित और परेशान रहता था। उसके घर वाले उस लड़का को काफी समझाया कि गुस्सा ठीक नहीं होता है, तुम उस गुस्से को छोड़ दो। लड़के ने अपने घर वाले के बातों को सुनकर कहा, मेरे अंदर कोई गुस्सा भरा नहीं है। तो उसके दादी बोली, तो बेटे तुम्हें जब कोई काम के बारे कहता हूँ उस वक्त गुस्सा हो जाते हो, चलाने क्यों लगते हो? उस पर लड़का ने अपने दादी से कहा, दादी मुझे कुछ काम करने का मन नहीं करता, ये सब काम करके होगा क्या? मैं जब भी कोई काम करूंगा एकदम बड़ा करूंगा। इन छोटे मोटे काम के लिए आप मुझे मत कहे, मैं कुछ बड़े करने के लिए बना हूं। इस तरह बोल के लड़का वह से चल जाता है। लड़के के दादी को अपने पोते के इन बातों को सुनकर बहुत दुख हुआ और वह सोचने लगा कैसे उसके अंदर के गुस्से को कम किया जा सके। यदि इसी तरह से वह गुस्सा करते रहा तो जीवन में कुछ कर ही नहीं पाएगा। उसके गुस्सा उससे मेहनत करवाएगा ही नहीं। इन्हीं चिंताओं को लेकर एक बौद्ध भिक्षुक के पास जाता है और उन बौद्ध भिक्षुक को अपने सारी चिंताओं के बारे में बताता है। बौद्ध भिक्षु ने लड़के के दादी की सारी बात ध्यानपूर्वक सुना और कहा, आप अपने पोते को लेकर कल मेरे पास आना, आपकी सभी परेशानियां दूर हो जाएगी। उस महिला ने उस बौद्ध भिक्षुक को प्रणाम करके वह से अपना घर चल दिए। लड़के की दादी घर पहुंचती हैं और अपने पोते को अपने पास बुलाती हैं। पोता अपने दादी के आवाज सुनकर उनके पास आया और गुस्से से पूछा, क्या हुआ? पोते के इस व्यवहार को नजरअंदाज करते हुए बोली, कुछ नहीं बेटा, कल थोड़ा जल्दी उठना। लड़के ने कहा, क्यों दादी? दादी ने कहा, कल एक महात्मा के यहाँ चलना है। और फिर अगले सुबह की दिन हुई। लड़के के दादी अपने पोते को लेकर उस बौद्ध भिक्षुक के पास पहुंचने के लिए निकले। काफी दूर चलने के बाद लड़का पैदल चल चलकर गुस्सा हो गया और अपने दादी से पूछा, दादी और कितने दूर हैं? अपने तो बगल ही बोलकर लेते आए, और कितना चलना होगा? दादी पोते के बातों को सुनकर कहता, बेटा बस और कुछ दूर, अब हम लोग पहुंचने ही वाले हैं।
कुछ समय के बाद लड़का और उसके दादी उस महात्मा जी के पास पहुंच गए और महात्मा जी को प्रणाम किया। महात्मा जी लड़के को देखकर पूछा, हे बालक, तुम्हारी क्या समस्या है? लड़के ने महात्मा जी के बातों को सुनकर कहा, गुरुदेव, मुझे कोई समस्या नहीं है और न ही किसी बात की चिंताएं हैं, लेकिन फिर मेरे घर वाले कहते हैं कि तुम बहुत गुस्सा करते हो। मुझे तो अपने आप को देखकर ऐसा तो नहीं लगता। महात्मा जी उनके बातों को सुना और कहा, क्या तुम्हें पता है गुस्सा क्या होता है? गुस्सा करने वाले व्यक्ति पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है? लड़के ने गुरुजी के ये बातें सुनकर कहा, हे गुरुदेव, मुझे उतना पता नहीं कि गुस्सा क्या होता है और उससे हमारे जीवन पर क्या असर पड़ता है। गुरुजी उनके बातों को सुनते हुए कहते हैं, यदि तुम्हें ये पता नहीं है कि गुस्सा क्या है तो फिर तुम कैसे कह सकते हो कि तुम्हारे अंदर गुस्सा नहीं है? लड़के ने गुरुजी से कहा, तो फिर कैसे पता करे कि खुद के अंदर गुस्सा भरा हुआ है? इसका उत्तर तुम्हें खुद मिल जाएगा। बस मैं सिर्फ तुमसे कुछ चंद प्रश्न पूछूंगा और तुम्हें सही सही बताना है। लड़के ने कहा, जी गुरुजी, आप अपना प्रश्न कीजिए। गुरुजी ने पूछा कि क्या तुम्हारे अंदर चिड़चिड़ापन सा कभी कभी लगता है? क्या तुम छोटे छोटे बातों पर बहुत जल्दी और बड़े गुस्से से बात करने की प्रवृत्ति करते हो? लड़के ने कहा, हाँ गुरुजी, जब मुझे कुछ छोटा काम करने के लिए कहता है तो उस वक्त मेरे भीतर चिड़चिड़ा सा मन हो जाता है और सोचते हैं, इतने छोटे से कार्य के लिए मुझे कहता है, मैं तो कुछ बड़ा करने के लिए बना हूँ। ऐसे ख्याल मन में आने लगते हैं। गुरुजी ने कहा, क्या तुम उत्तेजना हो जाते हो और छोटी सी बातों पर भी अत्यधिक प्रतिक्रिया दिखाते हैं? क्या तुम कभी-कभी आक्रामक हो जाते हो और अपने गुस्से को व्यक्त करने के लिए वार्ता या शब्दों का चयन करते हो? गुस्साई व्यक्ति के शारीरिक लक्षणों में हाथों का फड़फड़ाना, चेहरे का लाल होना और धमकी या हमले की भावना उठना और तुम्हारे अंदर संतुलन की कमी और दुर्व्यवहार करते हो। लड़के को महात्मा जी के ये बातों को सुनकर यह एहसास हुआ कि उसके भीतर बहुत ही गुस्सा भरा हुआ है और उन्होंने गुस्से होने के प्रभावों के बारे में गुरुजी से पूछा। गुरुजी ने उस लड़के से कहा, गुस्सा किसी के लिए उचित नहीं है। गुस्से में अक्सर इंसान ऐसे कुछ गलतियां कर देते हैं जिन्हें सुधार पाना आसान नहीं होता। कभी-कभी इंसान इन गलतियों में फंसकर ही अपना जीवन वेस्ट कर देता है और इस तरह से अपना भविष्य भी खराब कर लेता है।
गुस्सा होने के कारण व्यक्ति पर एक नकारात्मक प्रभाव पड़ने लगता है। दिल की धड़कन, रक्तचाप, तनाव इत्यादि बढ़ने लगता है और मस्तिष्क की क्षमता पर इसका गहरा असर होता है, जिसके परिणाम स्वरूप यह होता है कि संबंधों में तनाव बढ़ने लगता है। अभी तो तुम्हारे आधा जीवन पार हुआ है, तुम्हें तो आगे और जीना है, तुम्हें अपने जीवन से यह गुस्सा को हटाना ही पड़ेगा, तब ही तुम्हारा आगे का जीवन खुशहाल हो पाएगा। लड़के ने गुरु की यह बात सुनकर पूछा, हे गुरुदेव, मैं अपने अंदर से इस गुस्से को कम कैसे करूं? उसका कोई उपाय है तो कृपा करके मुझे बताएं। गुरुजी लड़के के बातें सुनकर कहा, सबसे पहले तुम खुद से वचन लो कि तुम कभी भी गुस्सा अपने पर हावी नहीं होने दोगे। यदि तुम सच में अपने गुस्से को कम करना चाहते हो तो तुम इस बात को ध्यान से सुने। जब भी तुम्हें गुस्सा आए जीवन में, तब एक गहरी सांस ले और अपना ध्यान केंद्रित करें। ये आपके गुस्से को कम करने में काफी मददगार हो सकता है। समय के लिए दूर जाएं, गुस्सा आया हो तो कुछ समय के लिए अकेले हो जाएं और शांति में अपने विचारों को सामाएं। गुस्सा तालाब के उस पानी की भांति है जिसे हम जितना गंद करेंगे उतना गंदा होगा। यदि उस पानी को छोड़ देते हैं तो वह पानी खुद ब खुद साफ हो जाता है। ठीक वैसे ही हमारा गुस्सा भी ही, हम जितने अपने गुस्से को शांत होने दे उतने ही गुस्से हमारे अंदर से कम होते जाते हैं। संवेदनशीलता अपने भावनाओं को छोड़ने का एक बेहतर तरीका है अपनी भावनाओं को दूसरों के साथ साझा करना। अगर किसी ने आपको ठीक तरीके से संदेश नहीं भेजा और आप उसके लिए गुस्सा हैं, तो आप उस व्यक्ति के साथ समय बिताकर उन्हें अपनी भावनाओं के बारे में बता सकते हैं। उन्हें यह बताएं कि आपको कैसा लगा और क्या आप उनसे क्या अपेक्षा करते हैं। इससे उन्हें आपकी दिक्कत के बारे में समझ मिलेगी और वे भविष्य में इसे ध्यान में रखेंगे। लड़के को गुरुजी की सारी बात समझ आ गया और उन्हें धन्यवाद कहा और फिर वहां से अपने दादी के साथ घर के लिए निकल गया और रास्ते में ही अपने दादी को भरी नम आंखों से रोते रोते बोला, मुझे माफ कर दीजिए दादी, मैंने आपको बहुत भला बुरा कहा, हर वक्त मैंने सिर्फ गुस्से से ही बात किया। लड़के के दादी ने कहा, बेटा मुझे तुम्हारी बातों से कभी भी दुखी नहीं हुआ, दुखी हुआ तो सिर्फ ये कि तुम इस गुस्से से अपना आगे का जीवन कैसे बितावोगे, मुझे बस इसी बात का चिंताएं खाए जा रही थी। जीवन में आने वाले कठिनाइयों को कैसे पर कर पाओगे, लेकिन अब मेरी ये चिंताएं भी दूर हो गई।
और इस तरह बातें करते करते अपना घर आ गया। दोस्तों, आज की यह कहानी आप सभी को कैसा लगा कमेंट जरूर करें और यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। यदि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका दिन शुभ हो।